नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। तो क्या हाल चाल है आप लोगों के? सभी बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आज का ये जो वीडियो है बिल्कुल ब्रह्मास्त्र साबित होने वाला है बेटा, क्योंकि इसमें मैं बताने वाला हूं आपको संपूर्ण सिलेबस के बारे में। तो एडेट का संपूर्ण सिलेबस की जानकारी मैं यहाँ पे दूंगा, तो अंत तक जरूर जुड़े रहे। हाँ जी, आज की क्लास में इस वीडियो में कुछ आपके लिए सरप्राइज भी है, तो अंत तक पूरा देखना है बेटा, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को बिना किसी तरीके। तो मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूं आप एडेट का कंप्लीट सिलेबस, डिटेल सिलेबस देखेंगे बेटा, जो कि आपका 2024 के लिए होगा। हाँ जी, सबसे इंपॉर्टेंट जानकारी बेटा, एडेट का संपूर्ण कोर्स, कंप्लीट कोर्स हमारे एप्लीकेशन पर अवेलेबल है। एप्लीकेशन का नाम है शिक्षा मेडिको, जिसकी लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां पर आप जाकर के क्लिक कीजिएगा। आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करने में कोई भी अगर समस्या हो तो यहाँ पर स्क्रीन पर आपको एक नंबर दिख रहा होगा बेटा, वहां पर आप जरूर कॉन्टेक्ट कीजिए, ठीक है। मात्र आपकी जो प्राइस है बेटा इस पूरे के पूरे कोर्स की, वो प्राइस है सोलह सौ निन्यानवे रुपए। मात्र सत्रह सौ रुपए में आपको पूरा का पूरा कंप्लीट कोर्स यहाँ पर मिलने वाला है और बहुत बेहतरीन तरीके से यहाँ पर सभी सब्जेक्ट को पढ़ाया गया है बेटा, ठीक है। तो कोर्स परचेस कर लीजिए, सबसे पहला काम आपको ये करना है बेटा। चलिए अब आगे हम देखते हैं बेटा कि सबसे पहला सब्जेक्ट क्या है। अच्छा, ऐसे छात्र जो PNST की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी यहाँ पर बिल्कुल ऑफर चल रहा है बेटा, चौदह सौ निन्यानवे रुपए मात्र, पंद्रह सौ रुपए में उनका कंप्लीट कोर्स है, जिसमें आपकी chemistry है, बायोलॉजी है, है ना, बोटनी है, ZOOLOGY है और इंग्लिश और physics, पूरा कॉम्बो पैक आपको एक साथ मिलने वाला है मात्र पंद्रह सौ रुपए में बेटा, ठीक है। तो आज ही परचेस कर लीजिए। चलिए बात करते हैं हम सिलेबस की। सिलेबस से पहले मैंने आपको पिछले वीडियो में भी एग्जाम के पैटर्न के बारे में बताया था, फिर भी आप देख लीजिए जो नए छात्र हैं जिनको नहीं पता है। देखिए क्या है एग्जाम पैटर्न, तो सभी को पता है बेटा, टोटल जो क्वेश्चन रहने वाले हैं वो रहने वाले हैं आपके हंड्रेड क्वेश्चन, ठीक है सर। इसके बाद अगर हम बात करें कि भाई टोटल मार्क्स कितने होंगे, कितने मार्क्स का पेपर होता है, तो वो हंड्रेड मार्क्स का पेपर होता है। हाँ जी, टाइम ड्यूरेशन की बात करते हैं, कितना टाइम रहेगा एग्जाम में, तो एग्जाम ड्यूरेशन यानी कि कितना, 120 मिनट का पेपर रहने वाला है बेटा, ठीक है। इसी के बाद लैंग्वेज की बात करें तो बोथ लैंग्वेज, इंग्लिश में भी मिलेगा आपको पेपर, हिंदी में भी मिलेगा। खास बात याद रखिएगा भाई, आपका जो मोड ऑफ एग्जाम है वो है सीबीटी। सीबीटी का मतलब क्या है? कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, है ना, यानी कि आपकी जो एग्जाम है वो ऑनलाइन मोड पर होगी बेटा, ठीक है। चलिए इसी के साथ देखते हैं बेटा पेपर टाइप कैसा रहेगा, एमसीक्यूज रहेंगे, है ना, MCQ type, objective type question आपको देखने को यहां पर मिलने वाले हैं। अच्छा, अच्छा, कोई नेगेटिव मार्किंग रहेगी क्या? तो कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है यहाँ पर, जीरो नेगेटिव मार्किंग। जितने भी आपके बेसिक छोटे छोटे क्वेश्चन जो आपसे बन सकते हैं भाई, है ना, प्रॉब्लम जो भी जिसमें भी आपको प्रॉब्लम आती है वो सारे कंसेप्ट यहाँ पे लिखे हुए हैं। आपको कोई भी डाउट यहाँ पर नहीं रहने वाला कि एग्जाम का पैटर्न क्या होगा, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं बेटा सब्जेक्ट की, कि सब्जेक्ट में क्या क्या रहेगा। physics में आपके टोटल मार्क्स 40 मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे बेटा। chemistry की बात करें तो इसमें भी आपको 40 मार्क्स मिलेंगे, 40 मार्क्स के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। जनरल स्टडी की बात करें यानी कि जीके का जो पोर्शन है वो है आपका 20 मार्क्स का बेटा। तो इस तरीके से आपके सब्जेक्ट में मार्क्स जो है वो डिवाइड किए गए हैं। अच्छा, आगे बात करते हैं सिलेबस की, कि कौन सा सब्जेक्ट में कौन कौन सा टॉपिक आने वाला है, ठीक है। चलिए देखते हैं बेटा। सबसे पहले हम बात करते हैं भैया physics की। physics में सबसे पहला जो टॉपिक है यूनिट एंड डायमेंशन। इसमें बहुत अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे से सवाल आते हैं भैया। एक्सीलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, गुरुत्वीय त्वरण के सवाल आते हैं भैया यहां से। इसी तरीके से नेक्स्ट टॉपिक आता है आपका Hooke's law, Young's modulus, shear and bulk modulus, है ना, यंग प्रत्यास्था गुणांक, हुक का नियम, इस प्रकार के जो यहाँ पे छोटे मोटे जो नियम है वहां से लेकर के भी आपके सवाल पूछे गए बेटा। In the same way specific heat and constant volume, constant pressure and heat conduction, यहां से सवाल पूछे जाते हैं बेटा। नेक्स्ट टॉपिक की बात करें, अगला टॉपिक क्या आता है आपका पीरियोडिक मोशन, है ना, पीरियोडिक मोशन से आपका यहां पर सवाल आता है। फिर आता है आपका wave nature of light, light का नेचर क्या है, ड्यूल नेचर ऑफ लाइट, है ना, वो दोनों चीजें पढ़नी पड़ेगी। रिफ्लेक्शन और रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन और रिफ्लेक्शन, यहां से आपका सवाल बनता है बेटा, ये आपका अगला टॉपिक है। इसी तरीके से इसी क्रम में हम आगे देखें तो नेक्स्ट टॉपिक क्या है आपका बोहर मॉडल ऑफ एटम्स। अगला टॉपिक आता है आपका बार मैग्नेट। फिर आता है आपका कुलॉम्स लॉ, यहां से आपके ट्वेल्थ के चैप्टर स्टार्ट हो गए बेटा, है ना, Coulomb's law of electric statics, electrostatics. फिर बात करते हैं आपकी पोटेंशियल की, इलेक्ट्रो इलेक्ट्रिक करंट की यहां पर हम बात करते हैं, यहां से आपका सवाल बनता है। In the same way measurement of voltage and as current, ये जब से इंपॉर्टेंट टॉपिक है बेटा, यहां से आपका सवाल 100% आता ही आता है। इसके बाद बात करें electric power, heating effect of current. इसके बाद अगला नेक्स्ट टॉपिक है आपका force on a moving charge in magnetic field. Magnetic field से भी क्वेश्चन 100% आता है बेटा, ये भी आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक है यहाँ पर। हाँ जी, इसी के बाद अगला जो आपका टॉपिक आता है वो आता है आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन ये भी फेवरेट टॉपिक है बेटा, एग्जामिनर का फेवरेट टॉपिक है ये भी, ठीक है। आगे बात करते हैं हाँ जी, तो बेटा ये पूरा का पूरा physics की अगर मैं बात करूं तो physics का पूरा का पूरा कंप्लीट पूरा सिलेबस यहां पर आपको एप्लीकेशन पे मिल जाएगा बेटा। आप लोग यहां से कोर्स परचेस कर लीजिए मात्र सत्रह सौ रुपए में, ठीक है। बहुत कम प्राइस है बेटा कोर्स की। चलिए आगे देखते हैं, अगली बात करते हैं chemistry की। chemistry में क्या सिलेबस होने वाला है, तो chemistry की अगर बात करें तो देखो जनरल एंड फिजिकल chemistry की सबसे पहले बात करते हैं ना। chemistry के तीन पार्ट है यहाँ पर, ध्यान दीजिएगा। जनरल एंड फिजिकल chemistry में कौन कौन से टॉपिक है सर, तो देखो पहला टॉपिक है आपका स्ट्रक्चर ऑफ एटम्स। पहला टॉपिक क्या है, स्ट्रक्चर ऑफ एटम्स। फिर आता है आपका आउफबाउ का principle, electronics, configuration of elements, है ना, अप टू क्रैक आप जानते होंगे। फिर आता है अगला टॉपिक आपका chemical bond, solution, solid state, nuclear chemistry, radioactivity, है ना, रेडिएशन और केमिकल इक्विलिब्रियम। हाँ जी, केमिकल इक्विलिब्रियम। तो ये आपका सिलेबस किसका बेटा, जनरल एंड फिजिकल chemistry का। इसी के साथ और भी टॉपिक है इसमें, ionic equilibrium, solution, solubility product, next आपका communication, ion effect, theories of acid and base hydro hydrolysis of solvent, ठीक है। अगला आता है आपका थर्मोडायनेमिक्स। थर्मोडायनेमिक्स के साथ थर्मोकेमिस्ट्री भी पढ़ना है, थर्मोडायनेमिक्स के साथ आपको थर्मोकेमिस्ट्री भी पढ़ना है। फिर आता है आपका केमिकल काइनेटिक एनर्जी, है ना, केमिकल काइनेटिक थ्योरी, ये भी पढ़ना है। फिर आपका आता है इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। फिर आता है आपका नेक्स्ट सरफेस chemistry और कोलाइड्स एंड कैटलाइज, ये आपका टॉपिक। तो ये पूरा का पूरा है आपका फिजिकल chemistry का सिलेबस। किसका बेटा, फिजिकल chemistry का। इसी तरीके से आगे अगर हम देखते हैं तो इनऑर्गेनिक chemistry की बात करते हैं बेटा। इनऑर्गेनिक chemistry में क्या आता है, प्रिंसिपल ऑफ मेटलोलॉजी, है ना, operations, chemical of periodic periodicity, है ना, compare comprehensive study of elements. फिर अगला आता है आपका ट्रांजिशन ऑफ मेटल्स, को ऑर्डिनल, है ना, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, सॉरी, है ना, क्या है, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, केमिकल एनालिसिस। तो ये है आपकी इनऑर्गेनिक chemistry के टॉपिक। इसी तरीके से हम आगे देखें, अब आ जाता है आपका ऑर्गेनिक chemistry, है ना, ये पार्ट था आपका इनऑर्गेनिक का। अब आ गया आपका कौन सा, ऑर्गेनिक chemistry. इसमें क्या क्या है, तो कैलकुलेशन है बेटा, इसमें calculation of empirical and molecular formulas, है ना। फिर हम बात करें ऑर्गेनिक कंपाउंड, इसी के अंदर ये है। अगला है आपका preparation of properties and uses of alkyne, alkynes, benzenes, ये सारे छोटे मोटे जो टॉपिक है ये इसी के अंदर आते हैं। इसी तरीके से आपका नोमेनिकल्चर्स, मेथड्स, प्रिपरेशंस, ये सारे टॉपिक, पॉलीमर आता है इसमें, बायो मॉलिक्यूल्स आता है इसके अंदर। ये आपका ऑर्गेनिक chemistry का पार्ट है। हाँ जी, इसको chemistry को भी सर ने बहुत ही बेहतरीन तरीके से, बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ाया हुआ है बेटा पूरे कोर्स के अंदर, ठीक है। तो आप क्या करेंगे बेटा, एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए और आप क्लास देखिएगा, पूरा का पूरा बेहतरीन तरीके से यहाँ पर सर ने पढ़ाया गया है, ठीक है। तो कोर्स परचेस कर लीजिए भाई, मात्र आपको सत्रह सौ रुपए में एक कोर्स मिलने वाला है। आगे देखते हैं भाई जनरल स्टडी, जीके, जीके के पोर्शन की बात करते हैं बेटा। जीके में आपको क्या पढ़ना है, देखो जनरल साइंस आपको पढ़नी, इन्वायरमेंट यानी कि पर्यावरण आपको पढ़ना है, यहाँ पर जियोग्राफी पढ़ना है आपको, हिस्ट्री पढ़ना है, है ना, स्पोर्ट्स के बारे में, sport and culture of MP, MP के बारे में इंफॉर्मेशन पढ़नी, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी है ना, संचार तंत्र के बारे में पढ़ना है। तो ये आपका कंप्लीट सिलेबस मैंने आपको बताया physics, chemistry और जनरल जीके का। तो ये कंप्लीट सिलेबस है आपका। और बेटा जो भी नए साथी है जिन्होंने अभी तक भी एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया है, सबसे पहला काम आपको एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। और ये कंप्लीट सिलेबस है आपका, और ये कंप्लीट सिलेबस को एप्लीकेशन पे कंप्लीट कराया गया है। तो जो भी साथी नए हैं एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए, वहां पे आप देखिए आपको कंप्लीट कोर्स मिलेगा बेटा, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए मस्त रहे, स्वस्थ रहे, सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।